हेलो एवरीवन, आज का टॉपिक है Differentiation. इसका देख लेते हैं कि इसकी डेफिनेशन क्या और Differentiation में करते क्या है, ठीक है। तो इसकी देख लेते हैं the rate of change in independence variable with respect to change in independence variable. इसमें क्या कह रहा है कि जो ये फंक्शन है ना एक्स, वो क्या होता है, इंडिपेंडेंट होता है, और जो वाई होता है वो डिपेंडेंट होता है, ठीक है। इसमें कुछ नहीं करना होता है, इसको मैं बताता हूँ कि Differentiation एक्चुअली हमें करना क्या होता है। जैसे मान लीजिए मैंने ये लिखा है डी वाई डी बटे डी वाई बटे डी एक्स, तो इसका Differentiation क्या होगा, एक्स, एक्स का पावर एन, एक्स की पावर एन का Differentiation क्या होगा। एक्चुअली जब हम Differentiation लिखते हैं तो कुछ ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं कि हम डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, इसको डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, ठीक है। और ऑलवेज क्या होता है कि जो एक्स को डिफ्रेंशिएट करते हैं विथ रिस्पेक्ट टू वाई को, वाई, वाई के एक्स को किसके रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते हैं, एक्स के सॉरी वाई को, जो एक्स है एक्स को हम वाई के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते हैं, ठीक है। <clears throat> अब देखिए जब भी हम क्या Differentiation करते हैं, जैसे मान लीजिए एक्स की पावर एन को डिफ्रेंशिएट करना है इसको, तो इसमें क्या करेंगे, ये जो पावर होती है एन, इसको एक बार हम नीचे लेकर आ जाएंगे, और ये जो, जो भी ये वैल्यू लिखी है यहाँ पे एक्स लिखी है तो एज इट इज़ हम इसको यहाँ पे राइट कर देंगे, ठीक है। और जो पावर उसकी थी उसमें से माइनस वन कर देंगे। यही है Differentiation, हर एक क्वेश्चन में इसी के बेस्ड पे हर एक क्वेश्चन होगा, ठीक है। तो मैंने क्या कहा, जब भी एक्स को किसके रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है, वाई के रिस्पेक्ट में, ठीक है। और जो भी होता है मतलब जिसको भी करना होता है डिफ्रेंशिएट, उसको क्या करते हैं, उसकी पावर को नीचे लेकर आते हैं, उसकी पावर को नीचे लेकर आते हैं, और जो भी वेरिएबल लिखा होता है उसको एज इट इज़ लिख देते हैं और उसकी पावर में से माइनस वन कर देते हैं, ठीक है। जैसे मैं एग्जांपल ले लेता हूँ कि डिफ्रेंशिएट करिए डी वाई बटे डी एक्स, एक्स की पावर फाइव, इसको कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे, इसको एक्चुअली कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे, मैंने क्या कहा कि पावर को क्या करना है, नीचे लेके आ जाना है, और जो वेरिएबल इसको एज इट इज़ लिख देना है, और जो पावर में से माइन, उसके बाद क्या करना है, पावर में से माइनस वन कर देना है। पावर फाइव थी, इसमें से माइनस वन कर देंगे तो क्या आ जाएगा, फोर, ठीक है। ऐसे ही क्या करना है, एक और क्वेश्चन ले लेता हूँ कि डी वाई बटे डी एक्स, अब इसका Differentiation क्या हुआ। इसका Differentiation करने के लिए पहले हमें क्या करना है, कुछ ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को याद करना पड़ेगा। तो इसका Differentiation, Differentiation होता है कॉस एक्स, ठीक है। इसी तरह क्या करना है कि हमें हर क्वेश्चन में इसी के बेस्ड पे हमें सभी रूल्स को और जितने भी फंक्शन उनको लर्न करना है। तो मैंने यहाँ पे कुछ फॉर्मूलेस लिख रखे हैं, उसको आपको लर्न करना है, ठीक है।
जैसे देखिए ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का ये है जो मैंने यहाँ पे ले रखा था, साइन का Differentiation क्या होगा। तो साइन का Differentiation का प्रूफ भी होता है, लेकिन एग्जैक्ट हम क्या करते हैं, अगर प्रूफ देखना है तो आप किसी और वीडियो में जाके देख लीजिए, या मैं जल्दी बनाने वाला हूँ। तो आप इस डायरेक्टली क्या करते हैं, क्या करेंगे हम कि इसके वैल्यू याद कर लेंगे, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के कुछ वैल्यू जो Differentiation में क्या करेंगे, हेल्प करेंगे, ठीक है। तो ये देखिए ट्रिग्नोमेट्रिक की साइन का Differentiation क्या होता है, कॉस होता है, और कॉस का Differentiation क्या होता है, माइनस साइन एक्स होता है। उसी तरह टेन का Differentiation क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स होता है। उसी तरह क्या होता है, कॉट का Differentiation क्या होता है, minus cos sec cosec square होता है, ठीक है। उसकी तरह क्या होगा, सेक का Differentiation सेक इंटू टेन होता है, और उसी तरह कोसेक का Differentiation क्या होता है, माइनस कोसेक इंटू कॉट होता है, ठीक है। उसी तरह मैंने एल्जेब्रा के एल्जेब्रा का जो फंक्शन है उसको भी लिख रखा मैंने यहाँ पे। अब अलजेब्रा में देखिए जो भी कांस्टेंट होता है ना, उसकी, उसका क्या होगा, Differentiation हमेशा क्या होगा, ज़ीरो होता है, ठीक है। कांस्टेंट का जो भी Differentiation होता है उसका ज़ीरो हो जाता है। अब देखिए मैं इसके आगे लिखता हूँ जैसे, और डी और एक्स का Differentiation वन होता है, और अंडर रूट का क्या होता है Differentiation one upon two under root x होता है, और इसका क्या होता है, वन अपॉन एक्स का Differentiation क्या होता है, minus one upon x square. इसका, इसको कैसे लिख सकते हैं, जैसे मान लीजिए कैसे है, इसको थोड़ा सा मैं बता देता हूँ। जैसे इसको डिफ्रेंशिएट करना था कि डी वाई बटा डी एक्स ये है, ये वन अपॉन एक्स है, इसको मैं क्या ऐसे लिख सकता हूँ कि पावर हाफ, ठीक है। अभी एग्जैक्ट उस फॉर्मूले पर बन गया जो मैंने स्टार्टिंग में बताया था। तो एक्चुअली क्या कर सकते हैं, इसकी पावर को क्या करेंगे, नीचे लेकर आ जाएंगे, ठीक है, इसकी पावर को नीचे लेकर, और ये जो चीज़ है इसको एग्जैक्ट हम यहाँ पे लिख देंगे, इसकी पावर को नीचे ला के यहाँ पे लिख दिया इसको। अब इसमें से क्या करेंगे, माइनस वन कर देंगे। जब माइनस वन करेंगे तो माइनस माइनस कितना हो जाएगा, माइनस माइनस टू हो जाएगा, ये माइनस दो दो माइनस आएगा तो और साइन माइनस टू हो जाएगा ऐसे करके। और फिर क्या करेंगे लास्ट में कि जो भी इसकी वैल्यू है, एक्स की वैल्यू क्या है, माइनस टू हो गई, तो माइनस को तो एज it is यहीं पर रख देंगे और एक्स को क्या कर सकते हैं हम, नीचे ला सकते हैं। तो कुछ ऐसा इसका Differentiation है। और ये मॉडुलस का एक्स अपन में मॉडुलस, और लॉग का Differentiation देखिए क्या होता है, लॉग का Differentiation होता है वन अपॉन एक्स। उसी तरह इसके कुछ रूल्स देख लेते हैं कि रूल्स ऑफ Differentiation क्या है। कि पहला तो एडिशन रूल्स क्या होता है। एडिशन में सिंपली होता है कि कोई दो डिजिट दे रखी होती है तो उन दोनों को सिंपली क्या करेंगे कि पहले वाले के साथ पहले को डिफ्रेंशिएट करेंगे, फिर दूसरे को डिफ्रेंशिएट करेंगे और बीच में एज it is plus का साइन लगा देंगे। सब्ट्रैक्ट में भी क्या करेंगे, पहले को डिफ्रेंशिएट करेंगे, माइनस को यहीं पर लिख देंगे और दूसरे को डिफ्रेंशिएट कर देंगे, ठीक है।
अच्छा तीसरा रूल है वो है मल्टीपल रूल या प्रोडक्ट रूल बोल सकते हैं। इसमें क्या करते हैं कि जो इसको मान लीजिए किसमें इसको मैं फर्स्ट ले लेता हूँ, इसको फर्स्ट मान लेता हूँ और इसको सेकंड मान लेता हूँ, ठीक है। इसमें क्या करना होता है कि जो फर्स्ट होता है उसको एज it is लिख देंगे और जो दूसरा होता है उसको डिफ्रेंशिएट कर देंगे। फिर इसको देखिए मल्टीपल, मल्टीपल इसको प्रोडक्ट रूल भी बोल सकते हैं। उसके बाद क्या होगा, यहाँ पे प्लस आ जाएगा। जब भी क्या होता है प्रोडक्ट रूल लगता है या मल्टीप्ली मल्टीप्लिकेशन रूल लगता है तो यहाँ पे पॉजिटिव आता है। उसके बाद क्या करेंगे, मैंने क्या कहा कि पहले को क्या करेंगे एज it is लिखेंगे, दूसरे को डिफ्रेंशिएट कर देंगे, फिर पॉजिटिव लगाएंगे, फिर क्या करेंगे कि दूसरे को एज it is लिख देंगे और पहले को क्या करेंगे डिफ्रेंशिएट कर देंगे। डिवीज़न रूल बोल सकते हैं या क्वेश्चन रूल बोल सकते हैं, ठीक है। अब इसमें देखिए क्या होता है, इसमें क्या होता है कि ये डिवीज़न में है कुछ, इसको डिफ्रेंशिएट करना है तो क्या करें, जो नीचे वाला होता है उसको एज it is लिख देते हैं यहाँ पे, और जो दूसरा ये जो ऊपर वाला होगा उसको डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं और यहाँ पे माइनस साइन लगेगा। जब भी क्वेश्चन रूल आए या डिवीज़न का रूल आए तो यहाँ पे माइनस लगा दें, और जब भी प्रोडक्ट का रूल आए या मल्टीप्लिकेशन का रूल आए तो पॉजिटिव लगा देते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे कि जो ऊपर वाला उसको पहले क्या करा मैंने कि जो नीचे वाला उसको एज it is उतार दिया और ये पहले वाले ऊपर वाले को सबसे जो डिनोमिनेटर में था यानी कि जो ऊपर था मैंने इसको यहाँ पे एज it is लिख दिया। फिर इसके बाद क्या करा, माइनस करा क्योंकि ये डिवीज़न का है तो माइनस लगाया मैंने। उसके बाद क्या करा कि जो ऊपर वाला था उसको एज it is उतार दिया और नीचे वाले को डिफ्रेंशिएट कर दिया, और जो लास्ट में क्या करते हैं अपॉन में क्या करके वी का स्क्वायर यानी कि जो भी डिनोमिनेटर में होता है उसका हम स्क्वायर कर देते हैं, ठीक है। उसका क्या कर देते हैं स्क्वायर। अब लास्ट क्या है, चैन रूल। चैन रूल को देखिए, इसको समझाना थोड़ा ऐसे आसान नहीं था, मतलब इसको क्या करते हैं कि चैन रूल को हमें क्या करना पड़ेगा, थोड़ा एग्जाम्पल के थ्रू लेना पड़ेगा और फिर समझाना पड़ेगा, ठीक है। एक चीज़ याद रखिए, जब भी मल्टीप्लिकेशन का है या प्रोडक्ट रूल होता है यहाँ पे पॉजिटिव लगेगा, और डिवीज़न में है तो यहाँ पे या क्वेश्चन रूल बोले तो यहाँ पे पॉजिटिव और यहाँ का कुछ दोनों में डिफरेंस। और थर्ड क्या है, चैन रूल। चैन रूल को देख ले, डिस्कस कर लेते हैं कि पहला क्वेश्चन इसी का लेता हूँ चैन रूल को, और इसी में एक्सप्लेन कर देता हूँ मैं कि चैन रूल क्या होता है, ठीक है। अब देखिए हम क्या कहना है कि इसको डिफ्रेंशिएट करिए, डिफ्रेंशिएट करने के लिए बोल रहा है, ठीक है। तो इसका मैं डिफ्रेंशिएट कैसे करूँगा, वाई का Differentiation क्या होता है, डी वाई बटे डी एक्स। अब देखिए इसमें क्या करना है, इसमें एक चैन रूल में एक चीज़ देखना होता है कि पहले हम पावर को डिफ्रेंशिएट करते हैं, उसके बाद फंक्शन को, उसके बाद कि इसको एंगल को डिफ्रेंशिएट करते हैं। यही एक चीज़ होता है इसमें जो काफ़ी नहीं किसी को पता, काफ़ी लोगों को नहीं पता होता है। तो देखिए मैंने क्या कहा, पहले पावर को डिफ्रेंशिएट करेंगे। पावर को डिफ्रेंशिएट करते हैं तो पावर क्या है इसकी, जो फंक्शन की पावर है, मतलब ये जो फंक्शन है, ये फंक्शन हो गया, ये एंगल हो गया, ये एंगल की पावर है और ये फंक्शन का पावर है। यानी कि जो पहले हमें क्या करना होता है, पहले फंक्शन की पावर, मतलब देखिए पहले पावर, जो भी फंक्शन की पावर है उसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, उसके बाद फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करेंगे, उसके बाद क्या करेंगे, एंगल को डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो देखिए ये पावर क्या है, थ्री है ना, तो क्या करना था, उसमें से माइनस इसको एज इट इज़ नीचे लेके आना था, एज इट इज़ नीचे लेकर आ जाओ और फिर इसको यहीं पे उतार दो, जो भी वेरिएबल है या ट्रिग्नोमेट्रिक है। उसके बाद क्या हो गया, इसमें से पावर माइनस वन करना था, माइनस वन कर दिया, ठीक है। और ये तो हमारा चल ही रहा था, और ये हमारा क्या चल रहा था, x square as it is चल रहा था। देखिए अब उसके बाद क्या होगा कि मैं क्या करूँगा, पावर का हो गया Differentiation, ठीक है। अब उसके क्या कर रहे हैं, फंक्शन, फंक्शन का क्या है, टेन का क्या, टेन, टेन का क्या होता है, जो जो यहाँ पे मैंने लिख रखा है टेन क्यूबिक का जो ये, अब क्या होगा, इसका डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा कि जो अब टेन का Differentiation क्या होता है, टेन का Differentiation होता है सेक स्क्वायर एक्स, और क्या साथ में चल रहा था हमारे साथ, एक्स स्क्वायर चल रहा था। अब उसके बाद में क्या होगा, पावर, सॉरी हमने पावर का Differentiation कर दिया और जो भी था एज इट इज़ हमने लिख दिया। उसके बाद क्या करा हमने, फंक्शन का, यानी कि इसमें देखिए फंक्शन का करना था तो हमने एंगल का कर लिया था, तो एंगल इसमें इन्वॉल्व नहीं करना होता है जब इसमें करते हैं, क्योंकि हमने इसको पहले डिफ्रेंशिएट कर दिया तो एंगल का इन्वॉल्व नहीं करेंगे, ठीक है। इसमें क्या करेंगे, एंगल को इन्वॉल्व नहीं करेंगे क्योंकि हमने पहले ही एंग, पा, सॉरी पावर को इन्वॉल्व नहीं करेंगे क्योंकि हमने पावर को तो पहले डिफ्रेंशिएट कर दिया ना। अब हम क्या करें, फंक्शन को कर रहे हैं, तो फंक्शन तो टेन का, टेन का Differentiation क्या सेक स्क्वायर होता है और ये एज इट इज़ चलेगा क्योंकि हमने अभी इस एंगल का Differentiation नहीं किया है तो इसको भी हम एज इट इज़ लिख देंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे कि अब हम क्या करेंगे, एंगल का Differentiation करेंगे। एंगल क्या है हमारा, ये है, तो इसका क्या हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा। और क्योंकि हमने फंक्शन का भी Differentiation कर लिया और एंगल का भी Differentiation कर लिया तो इसको हम नहीं लिखेंगे, ठीक है। इसमें क्या होता है, बच्चों को कंफ्यूजन होती है कि प्रोडक्ट रूल और चैन रूल में बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट, मतलब वो कंफ्यूज रहते हैं।
तो देखिए मैं क्या कह रहा हूँ, अभी मैं सीधा प्रोडक्ट रूल का ही क्वेश्चन लेने वाला हूँ, ठीक है, कि प्रोडक्ट रूल के क्वेश्चन को कैसे करना है। जैसे मैंने इसमें देखिए क्या करा कि इसमें क्या करते हैं, पहले पावर को डिफ्रेंशिएट करते हैं, फिर एंगल को। अब कहेंगे पावर तो इसमें भी है, पावर इसमें भी है, लेकिन हमें किसके पावर को, फंक्शन के पावर को पहले, पहले फंक्शन के पावर को क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट करेंगे। फंक्शन के पावर को डिफ्रेंशिएट, डिफ्रेंशिएट किया तो ये नीचे आ गया, और इसमें से ये इसको कौन, इसको क्या करा हमने एज it is उतार दिया और इसमें से एक बार कम कर दी, और इसको हमने डिफ्रेंशिएट नहीं करा था तो इसको लिखना पड़ेगा। और उसके बाद क्या करा हमने, इसका डिफ्रेंशिएट पावर का तो कर दिया, तो सीधा टेन, टेन का Differentiation क्या होगा, टेन का Differentiation सेक स्क्वायर एक्स होगा, ये हमने लिख दिया और ये एज it is उतार दिया। उसके बाद हमने क्या करा, एंगल का Differentiation करा, एंगल का जो एंगल का ये हो गया, और बाकी चीज़ें हमने इन्वॉल्व नहीं करा है, ठीक है। इसके लिए मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा और क्वेश्चंस ले लेता हूँ इसी के बेस्ड पे, प्रोडक्ट सॉरी चैन रूल के बेस्ड पे ले लेता हूँ। अब देखिए मैंने क्या कहा था कि इसको डिफ्रेंशिएट कैसे करना है, तो सेक का डिफ सॉरी पहले पावर डिफ्रेंशिएट करना था ना, उसके बाद फंक्शन, उसके बाद एंगल। तो पावर क्या है फोर, और को इसको मैंने एज it is लिख दिया और इसके में से क्या कर दिया माइनस वन कर दिया, यानी कि थ्री, और इसको एज it is उतार दिया, ठीक है। अब उसके बाद क्या करेंगे, फंक्शन, फंक्शन सेक का क्या होता है, सेक का Differentiation क्या होता है, सेक का Differentiation होता है सेक और एक्स क्या चल रहा था मैं फाइव इंटू में टेन और एक्स, एक्स क्या हमारा एक्स की पावर फाइव, ठीक है, ये हो गया, ये हमने एज it is उतार दिया। अब उसके बाद क्या करेंगे कि एंगल का Differentiation, एंगल क्या है एक्स की पावर फाइव है, तो ये पावर नीचे आ जाएगी और ये एक्स को एज it is लिख देंगे और इसमें से पावर वन कम कर देंगे तो कितना आ जाएगा फोर, ये होता है। तो देखिए पहले क्या कर रहा है, जो हमने पहले डिफ्रेंशिएट कर दिया है उसको इन्वॉल्व नहीं करना है, ठीक है, उसको इन्वॉल्व नहीं करना है। ये होता है, इसको क्या कहते हैं हम, चैन रूल की भी बात चल रही है। चैन रूल का एक और क्वेश्चन ले लेता हूँ मैं।
जैसे मान लीजिए कि टेन एक्स प्लस वन को डिफ्रेंशिएट करना, ठीक है। अब इसमें क्या देखेंगे, पावर, पावर को पहले डिफ्रेंशिएट करेंगे तो इसकी पावर तो है ही नहीं, कोई दिक्कत नहीं। फंक्शन पे सेक टेन का क्या होता है, सेक स्क्वायर, और हमारा ये एंगल तो चल ही रहा था, एंगल को एज it is उतार लेते हैं क्योंकि हमने इसको डिफ्रेंशिएट नहीं करा। अब उसके बाद क्या है, पावर तो थी नहीं, एंगल को हमने डिफ्रेंशिएट कर दिया, उसके बाद क्या एंगल बचा, एंगल सॉरी हाँ एंगल बचा, एंगल का इसका क्या होगा, रूट का क्या होता है, रूट का Differentiation होता है one two under root x, ठीक है। और वन का Differentiation यानी कि कांस्टेंट है, कांस्टेंट का Differentiation ज़ीरो हो गया, तो इसका आंसर क्या होगा, sec square x under root x plus one, और ये क्या है वन अपॉन में टू अंडर रूट एक्स, ठीक है। उसके बाद क्या था, किसका लेना था, प्रोडक्ट रूल का लेना था कि प्रोडक्ट रूल का एक क्वेश्चन ले लेते हैं। प्रोडक्ट रूल में क्या करना होता है, जैसे प्रोडक्ट रूल का मैं ले लेता हूँ एक क्वेश्चन। प्रोडक्ट रूल में क्या करना होता है, प्रोडक्ट रूल में देखिए क्वेश्चन ले लेता हूँ मैं कि डी वाई बटे डी एक्स, एक्स ई की पावर एक्स साइन एक्स, इसका डिफ्रेंशिएट करिए। तो देखिए जब भी मैंने क्या कहता है, प्रोडक्ट में पॉजिटिव आता है और डिवीज़न में या क्वेश्चन बोले तो नेगेटिव आता है, ठीक है। तो मैं क्या कह रहा था अभी, इस प्रोडक्ट का इसको डिफ्रेंशिएट कैसे करना, ठीक है। तो डिफ्रेंशिएट देखिए क्या करना, पहले क्या करेंगे, ये तीनों प्रोडक्ट में है तो पहले हम x का डिफ्रेंशिएट करेंगे। X को डिफ्रेंशिएट करा, x का क्या आएगा, वन होगा, और बाकी सब हम एज it is लिख देंगे, ठीक है। देखिए एज it is लिख दिया। अब उसके बाद क्या करेंगे, प्लस करेंगे, प्लस x का डिफ्रेंशिएट कर दिया था, x का डिफ्रेंशिएट कर दिया था। अब क्या करेंगे, e का डिफ्रेंशिएट करेंगे, e की पावर x का Differentiation, e की पावर x का Differentiation पता क्या होता है, e की पावर x का Differentiation e की पावर x ही होता है। तो देखिए इसमें क्या था जी, इसको हमने डिफ्रेंशिएट कर दिया था ना x को, लेकिन फिर भी हम इसको इन्वॉल्व करेंगे। और इसको क्यों इन्वॉल्व करेंगे, क्योंकि इसको तो हम डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, इसका Differentiation यही होता है e की पावर x का e की पावर x। और इसको क्यों इन्वॉल्व करेंगे, क्योंकि ये तो अभी डिफ्रेंशिएट ही नहीं हुआ, इसको तो एज it is लिखना ही पड़ेगा। फिर उसके बाद करेंगे, उसके बाद फिर पॉजिटिव लेंगे, ठीक है।
इसका Differentiation होगा, इसका Differentiation होगा, इसका Differentiation हुआ तो एज इट इज़ हमने एक्स वन लिखा, एक्स का Differentiation वन होता है और बाकी सबने एज इट इज़. लेकिन जब इसका Differentiation ई की पावर एक्स का करा, ई की पावर एक्स का Differentiation ई की पावर एक्स ही होती है, तो इसको हमने डिफ्रेंशिएट डिफ्रेंशिएट कर दिया, लेकिन हमने एक्स भी लिखा है और ये साइन एक्स भी लिखा है, ठीक है। उसके बाद पॉजिटिव लगाया। उसके बाद क्या कर रहे हैं हम कि इसका डिफरेंस कॉस सॉरी साइन का डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो क्या करें, साइन का डिफ्रेंशिएट करने क्या था, कॉस होता है, कॉस एक्स, ठीक है। लेकिन क्या करना पड़ेगा हमें, यहाँ पे ई एक्स भी लिखना पड़ेगा और ई की पावर एक्स भी लिखना पड़ेगा। ये होता है मेन डिफरेंस कि चैन रूल में क्या किया हमने और प्रोडक्ट रूल में क्या किया। <clears throat> प्रोडक्ट रूल में देखो क्या किया हमने, प्रोडक्ट रूल में क्या किया कि पहले पावर को डिफ्रेंशिएट करना, फिर फंक्शन को, उसके बाद एंगल को, ठीक है। पावर को डिफ्रेंशिएट करा, वो भी किसका पावर होना चाहिए पहले, यानी कि फंक्शन का पावर होगा, किसका, फंक्शन का पावर। फंक्शन के पावर को डिफ्रेंशिएट किया हमने, इसको नीचे लाए, इसको एज इट इज़ एक बार कम, और ये तो चल ही रहा था, इसको हमने लिया। फिर हमने क्या करा कि इस फंक्शन को डिफ्रेंशिएट किया। जब फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करा तो इसको इन्वॉल्व नहीं करा है, क्योंकि ये तो डिफ्रेंशिएट हो गया, तो सिर्फ इसको लिया है और इसको, क्योंकि ये तो अभी डिफ्रेंशिएट हुआ ही नहीं है, तो इसको लिया और इसको लिया, टेन करके हुए सेक स्क्वायर, इसको एज इट इज़. लेकिन जब हमने एंगल की डिफ्रेंशिएट करा तो इन सबको इन्वॉल्व नहीं करा, क्योंकि ये पहले से डिफ्रेंशिएट हो गए थे। तो टू एक्स एक्स का स्क्वायर टू क्या क्या होगा, टू एक्स हो गया, ठीक है। लेकिन इसमें देखिए जब हमने क्या करा, इसमें डिफरेंस प्रोडक्ट रूल में क्या हुआ, प्रोडक्ट रूल में क्या हुआ, एक्स था इंटू में ई की पावर एक्स इंटू में साइन एक्स था। तो जब हमने पहले डिफ्रेंशिएट किया एक्स को तो वन लिख दिया और बाकी सब एज इट इज़ उतार दिया। जब हमने क्या उसके बाद प्रोडक्ट रूल यूज़ कर रहे हैं तब प्रोडक्ट में पॉजिटिव लगा दिया यहाँ पे। उसके बाद में इसको डिफरेंस ई की पावर एक्स का Differentiation का तो ई की पावर एक्स का Differentiation ई की पावर एक्स ही होता है, तो मैंने यहाँ पर लिख दिया और एक्स को मैंने एज इट इज़ उतार दिया और इसको भी इन्वॉल्व करा। ये डिफ्रेंशिएट हो फिर भी मैंने इसका ओरिजिनल जो चीज़ था उसको डिफ्रेंशिएट कर दिया और इसका तो लिखना ही था। उसके बाद में प्लस लिया, उसके बाद इसको डिफ्रेंशिएट किया, इस साइन का क्या था, कॉस होता है, कॉस एक्स मैंने डिफरेंस हो गया, और फिर इसको भी इन्वॉल्व करा, इसको भी इन्वॉल्व करा। ये था मेन डिफरेंस कि प्रोडक्ट रूल और चैन रूल में क्या डिफरेंस होता है, ठीक है। अब मैं क्या कर लेता हूँ, एक मैं क्वेशेंट रूल का जो क्वेशेंट रूल है उसका क्वेश्चन ले लेता हूँ। क्वेशेंट क्वेश्चन रूल का एक क्वेश्चन ले लेता हूँ, ठीक है। क्वेश्चन रूल में देखते हैं क्या होता है। अब क्वेश्चन रूल का मैं एक क्वेश्चन ले लेता हूँ कि इसको डिफ्रेंशिएट करिए, X square minus one upon में टेन एक्स, ठीक। अब मैंने क्या कहा था, क्वेश्चन रूल में कुछ ऐसा था कि जो नीचे वाला उसको एज इट इज़ लिखिए, ऊपर वाले को डिफ्रेंशिएट करिए, क्वेश्चन है, क्वेश्चन है और डिवीजन है तो माइनस लगाइए, फिर क्या करिए, ऊपर वाले को एज इट इज़ लिखिए और नीचे वाले को डिफ्रेंशिएट करिए और लास्ट में अपॉन में इसका स्क्वायर कर दीजिए। तो वही सेम टू सेम वही करने वाला हूँ मैं। टेन को मैंने एज इट इज़ लिख दिया, ठीक है, और डिफ्रेंशिएट किसका करना है, इसका करना है एक्स स्क्वायर माइनस वन का, ठीक है। और फिर क्या करना है, ऊपर वाले को एज इट इज़ लिखना है, डिफ्रेंशिएट किसको करना है, नीचे वाले यानी कि टेन एक्स। उसके बाद क्या है, ठीक है, उसके लास्ट क्या था, लास्ट था कि जो भी है इसका स्क्वायर कर देंगे। तो अब इसको लिखते हैं कि टेन को एज इट इज़, इसका Differentiation क्या होगा, इसका Differentiation टू एक्स हो जाएगा और वन का माइनस वन का ज़ीरो हो जाएगा, और इसको एज इट इज़ लिख, इसको एज इट इज़ यहाँ पे हमने लिख दिया। और इसका Differentiation क्या होता है, इसका Differentiation होता है सेक स्क्वायर एक्स, और लास्ट में क्या था, इसका स्क्वायर ना, यानी कि ये स्क्वायर हो गया। ये था कि Differentiation, वो भी क्वेश्चन रूल का Differentiation हमने देखा, ठीक है। तो हमने देखा कि Differentiation क्या होता है। सिंपली था कि जो भी होता है, जिसका भी Differentiation करना होता है, उसकी जो भी पावर होती है उसको पहले हम नीचे लिख देते हैं, फिर जो भी वेरिएबल उसको एज इट इज़ उतार देते हैं, उसके बाद एन में से कुछ माइनस कर देते हैं। एग्जाम्पल हमने देखा, इसके ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन देखा, उसके बाद में इसके अलजेब्रिक फंक्शन देखा, और मेन चीज़ क्या थी कि चैन रूल और प्रोडक्ट रूल में क्या डिफरेंस था, चैन और प्रोडक्ट रूल में क्या डिफरेंस था। आप क्या कर सकते हैं, इसको और भी क्लियर करने के लिए क्या कर सकते हैं, पावर फंक्शन, सॉरी पावर की फंक्शन लिख सकते हैं आप। पावर, पावर तो लिख दिया मैंने यहाँ पे, आप लिख सकते हैं पावर की फंक्शन, कि पावर, सॉरी फंक्शन की पावर को पहले डिफ्रेंशिएट करेंगे, उसके बाद में फंक्शन को, फिर एंगल को, क्योंकि पावर तो यहाँ पे भी, पावर यहाँ पे भी, आप कंफ्यूज जाएँगे किसको, तो पावर जो भी फंक्शन का एंगल है पहले उसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, फिर उसके बाद फ़ंक्शन को, फिर एंगल को। इस वीडियो में इतना ही, अगला वीडियो जल्दी आने वाला है। Thank you so much.